पूरी कौम देख रही है कि इस वक्त सियासत के सबसे बड़े एवान में क्या हो रहा है बैक डोर चैनल से राप्ते भी हो रहे हैं एक्शन भी लिया जा रहा है कमेटियां भी काइम हो रही है अगर नहीं हो रहा तो बजट के उपर संजीदा गुफ्तगू नहीं हो रही जिसके लिए पूरी कौम मौनतजर है क्योंके बजट अभी पास नहीं हुआ इसे पास होना है कौमी असम्बली से इसके बाद सैनेट में जाएगा लेकिन पांच मिनट के अंदर अंदर आपके मेरे और इस कौम के लाखों करोड़ों रुपे किस तरह से जाया किये जा रहे है यह मैं आपको तफसील बताओंगा लेकिन इसके साथ साथ इस सारे स्यासी शोर शराबे में पाकिस्तान के लिए कुछ अच्छी खबरे भी है उनके उपर भी बात करेंगे खास तौर पर आईम एफ गुरू शौकत तरीन की कुछ पॉलीसियां ऐसी है जिनके उपर बहुत तेजी से अमल दरामत जारी है और उनके नतायज भी अब आईस्ता सामने आना शुरू हो चुके हैं पाकिस्तान ने आईम एफ के दो अहम मतालबात मुस्तरद कर दी हैं वजिर आजम इमराउंद खान भी डट गए हैं इस बार वजिर खजाना शौकत तरीन येस बॉस येस सर कहने वाली पॉलीसी पर अमल करते दिखाई नहीं दे रहे पाकिस्तान की अवाम के लिए स्टेंड लिया गया है और दो अहम मतालबे जो आईम एफ कई हफ़तों से पाकिस्तान से मनवाने की कोशिश कर रहा है वो पाकिस्तान मानने के लिए त्यार दिया है उसकी तफसील भी आपको बताऊंगा और साथ ही एक नई पालीसी पर अमल दरामत होने जा रहा है जिसके नतीजे में टैक्स चोरों की शामत आने वाली है 72 लाख अफराद का डैटा हकुमत ने तियार कर लिया है और अब जो टैक्स नहीं देगा या टैक्स छुपाएगा जिसका खुम्याजा आपको हमें भुगतना पड़ता है फिर बाद में उसकी गिरफतारी यकीनी बनाने के लिए हकुमत जबरदस्त एक्दामाद कर रही है वो सारी तफसील आपको बताऊंगा लेकिन क्विकली थोड़ी सी बात कर लेते हैं आज के हाट टापिक पर यानि कौमी समली में जारी हंगामा अराइकी जो 72 घंटों के बाद भी थमने का नाम नहीं ले रही है गुजिशता रोज के विलॉग में मैंने आपको बताया के ये पारलिमान इस सियासत का सबसे मुकदस एवान है लेकिन बहुत सारे लोगों ने पूछा के ये मुकदस ए गिता बुरा गिता कार के चाट देता होर बुरा गिता वही इस साब किताब इस बार भी हो रहा है एक तो आपने गालम गलोज की फिर आप जस्टिफाई कर रहे हैं कि ये पंजाब का कल्चर है ये किस किसम का बेहुदा कल्चर है जो आप मुकदस एवान में लेके आ रहे ह تو मुकदस औवान वाली बाद वो जिसने कॉमेंट सेक्शन में कही थी कि इसे मुकदस औवान ना का जाए तो वो मेरा ख्याल है कहींना कहीं दvet है हम क्यूं कहीं इसको मुकदस औवान जहां पर हमारे और आपके टेक्स पैसे की कोई हिपाज़त ही नहीं है होना ये चाहिए था कि आज जिन लोगों के खिलाफ कारवाई हुई उनको एवान से बाहर बिठा कर आज कौमी इसम्बली का एवान चला कर पूरी कौम को बताया जाता कि हमने एक्शन लिया आज सुबो स्पीकर कौमी इसम्बली ने वजीराजम इमरान खान से मुलाकात की उस मुलाकात में ये तैप आया इसमें किसी किसम की रायत ना की जाए और वजीराजम ने का कि जो लोग भी सारी हंगामाराई में मुलविस थे चाहे वो हकुमती जमात के थे या अपोजिशन उनको एवान से बाहर किया जाए जब तक ये बजट इसलास चल रहा है आज स्पीकर साब ने आगे स्टेटमेंट दिया साथ लोगों को एवान से बाहर कर दिया गया जिन में से तीन हकुमत के थे चार ओपोजिशन के थे लेकिन आज की कारवाई शुरू होने से पहले ही ए अंदर नजर आने वाला ये घुसाब एवान के बाहर तक भी नजर आ रहा है कुछ दिर पहले जब ये इजलास खत्म हुआ तो आपोजिशन के रुकने असम्बली ने हकुमती अरकान यानी खातून रुकने असम्बली की गारी को जबरदस्ती और जान बूच का टकर मारते हुए वहां से जाने की कोशिश की जिसके नतीजे में आलिया हमजा की गारी को नुकसान भी पहुँचा और भी कुछ हो सकता था इससे बुरा लेकिन फिल हाल बच्चत हो गई 28 जून तक ये बजट जारी रहना था 40 घंटे की बहस होनी थी लेकिन अभी तक 5 मिनट से जादा की बहस नहीं हो पारी और इजलास 20-20 मिनट के लिए मुलतवी हो जाता है आज फिर वही हुआ जैसी इजलास शुरू हुआ उन्होंने जनाब बोतल दे हमारी इजलास फिर के लिए कौम इसम्बली के एवान में आते हैं उनके तो मज़े हो गए ना हवाई सफर करके आए आपके और मेरे पैसे से T.A.D.A. का खर्चा निकाला रहाइश का खर्चा निकाला पैट्रोल का खर्चा निकाला अलाउंसे इस तनखाएं और बहुत सारे इखराजात हैं ज जिन से ये फैसला नहीं हो पा रहा कि इजलास की कारवाई किस तरह से चलेगी आपका FATF का मौमला है आपका IMF का मौमला है और बहुत सारे चीज़े हैं आपका बजट है फैडरल बजट है ये अभी मनजूर नहीं हुआ इसको मनजूर होने में एक एक दिन एक एक घंटा आपका कीमती है खेर आगे बढ़ते हैं कुछ अच्छी खबरे भी हैं पाकिस्तान के लिए IMF गुरू शौकत तरीन इनको IMF गुरू इसलिए का जाता है क्योंकि IMF से डिलिंग का इनका एक अच्छा खासा बैक ग्राउंड है इनको मालूम है कि किन टर्म्स एंड कंडिशन पर IMF के साथ बात करनी है और कहां पर जाकर आपको स्टैंड लेना चाहिए जो साबिक वजीर खजाना थे हफीश एक साब मैं कोई बुराई नहीं कर रहा है वो चले गए अब लेकिन उनकी एक पॉलिसी थी येस सर और येस बॉस वाली IMF ने जो भी कहा उन्होंने एज इस इस कनवेग किया प्राइम निस्टर इमरांग खान को और उन्हें भी कही न कई कई कन्विंस करने की कोशिश में लगे रहे कि जो IMF कह रहा है हमें मान लेना चाहिए वरना हम तबाह हो गए और उसी प्रैशर में पाकिस्तान ने पिछले कुछ धाई सालों में कई ऐसे फैसले किये जो वजीर आजम इमरांग खान करना भी नहीं चाहते थे और ना चाहते हुए करके उनका नुकसान उठाना पड़ा सियासी तोर पर भी मौशी तोर पर भी और अवामी तोर पर भी उसका रद्यमल सामने आया लेकिन अब IMF एक बार फिर पाकिस्तान से दो मुतालबात का तकाजा कर रहा है उनमें से नमबर वन है बिजली की कीमतें बढ़ाएं क्योंके सर्कुलर डैट बहुत ज़ादा है और उसको कवर करने के लिए IMF का ये मानना है कि पाकिस्तान को बिजली की कीमतों में इजाफा करना होगा और दूसरा मुतालबा है कि अपने टेक्स नेट को बढ़ाने के लिए टेक्स बढ़ाया जाए बज़ट तो पेश कर दिया हकुमत ने इस पर कोई बहुत ज़्यादा टेक्स नहीं लगाए गए बलके जो पहले टेक्स और ड्यूटी लगाई गी थी उनको भी कम कर दिया गया तो वजिर आजम इमरान खान ने कैटेगरिकली इस बार स्टैंड लिया हुआ है पाकिस्तान और आएमफ के दरम्यान इस वक्त जो निगोसियेशन जारी है वो कहीं न कहीं थोड़ा सा डेड लॉक का शिकार दिखाई दे रही है क्योंकि दो मतालबात ना बिजली की कीमते बढ़ानी है हमने और ना टेक्स बढ़ाना है यह असूली फैसला वजिराजम इमरांग खान की जानब से किया गया है हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में इसमें थोड़ी सी तबदीली हो या निगोसियेशन की सूरत में बिजली की कीमत थोड़ी बढ़ानी भी पड़े लेकिन एट दा मॉमेंट यह स्टेंड लिया गया आएम एफ ने का बिजली की कीमते बढ़ाएं प्राइम निस्टर की जानब से का गया नहीं बढ़ाएंगे फिर कहा गया टेक्स में इजाफा करें तब भी ये वाज़े पेगाम दिया गया है कि ना बिजली की कीमत बढ़ेगी ना टेक्स में इजाफा होगा लेकिन होगा क्या उसके लिए हकुमत ने एक पॉलिसी सोच रखी है वो बताने से पहले सिर्फ IMF कोई जवाब नहीं दिया गया अमेरिका को भी जवाब दिया गया है हकुमत की तरफ से और इस बारे में इतलात आ रही है मैं कुछ दिनों में आपको मज़ी तफसिलात भी बताऊंगा कि पाकिस्तान को क्या क्या कुछ देने की पेशकश हो रही है और बदले में पाकिस्तान क्या कह रहा है कि हमें डॉलर नहीं चाहिए हमें रकम नहीं चाहिए हमें आपके साथ तिजारत करनी है इस तिजारत के साथ हम अपने मौमलाद को बेहतर कर लेंगे coming back to the point के tax अगर नहीं बढ़ाया तो पाकिस्तान के मौमलात किस तरह से जलेगे उसके लिए हाथ डालने की त्यारी हो रही है बड़े मगरमचों पर बड़े tax चोरों पर और उनकी अब फैरिस्तें त्यार होना शुरू हो चुकी है तकरीबन अब तक की इतलाग के मताबक 72 लाख के करीब ऐसे पाकिस्तानी बिजनस मैन है या बड़े ताजर हैं जो कमा तो बहुत रहे हैं लेकिन tax नहीं दे रहे हैं जो फाइलर नहीं हैं ये सबक देने से पहले मैं आपको बस इतना बता दूँ कि मैं खुद फाइलर हूँ tax payer हूँ इस मुल्का तो मैं अगर tax देता हूँ तो इस मुल्का कारोबरी तबका जो लाखों करोडर रुपया कमा रहा है वो tax क्यों नहीं दे रहा पूरे पाकिस्तान का जो बोज है वो खाली 3-4,000 लोग ही क्यों उठाएं 3-4,000 लोग ही tax क्यों दे बाकि सब को भी देना जाहिए जो कमाता है और अच्छा खासा कमाता है उसे तो tax देना जाहिए तो अब इस सिल्सले में हकूमत ने पकड़ लिया त्यारी और धड़ादा लिस्टें त्यार हो रही हैं, notices भिजवाये जा रहे हैं कि वही आपने इतना कमाया है और इतना tax आप पर वाजबल अदा ह लेकिन आप देनी रहें तो अगर अब tax नहीं दिया तो क्या होगा एक example सेट होगी और गिरफतारिया होने शुरू होगी और इस सिल्सले में हकूमत ने income tax कवानी में अहम तबदीलियां कर दी हैं जिसके नतीजे में tax collection के लिए एक तो self assessment scheme जो है वो बहाल कर दीगी है और इ इसके साथ साथ अब उसका third party audit भी होगा ताके अगर उसने tax चोरी की है और अगर वाजबुल अदा tax हकूमती खजाने में जमा नहीं कराया तो फिर उसके खिलाफ कारवाई हो अब होगा ये के FBR का और कारोबारी अफराद का जो physical lane देन था या जो राबते के बाद lane देन हो third party audit करने वाले को कहेगा कि इस बंदे के उपर हमें doubt है system में इसने इतना पैसा कमाया वो शो हो रहा है लेकिन tax शो नहीं हो रहा है इसलिए इसके खिलाफ कारवाई अमल में लाई जाए तो उस सूरत में जब third party audit करवा लिया जाएगा तो फिर इक्तियार होगा विफाकी order जारी कर सकते हैं यानि tax शोर की यह कोई सियासी मुखालफत के लिए इस्तमाल करने वाला टूल नहीं है यह कानून खालस तनून लोगों के लिए इस्तमाल होगा जो tax शोरी कर रहे हैं इस मुलके और इस मुलक को नकाबले तलाफी नुकसान पहुचाया जा रहा है तो एक दम से सारे इकठे होते हैं और कहते हैं जनाब इस मुलका कारोबार तबाह कर दिया हम पर हाथ डाला जा रहा है कभी नैप को पीछे लगा देते हैं कभी FBR को पीछे लगा देते हैं फिर कुछ बिजनसमेंस का ग्रूप किसी और तरफ भी राप्ता करता है आप समझ गय अवाम का भी फाइदा हो जाएगा आपका भी फाइदा हो जाएगा खैर पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा इजाज है पाकिस्तान को आलमी सथा पर एक नुमाइंदगी मिली है उस हवाले से मैं इन्फरमेशन कल आप से शेयर करूँगा पाकिस्तान आलमी सथा पर जो को